नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस chanakya neeti के एक और ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको श्री भगवत गीता और chanakya neeti के अनुसार बताएंगे कि मनुष्य की बर्बादी के कौन से खास कारण होते हैं। मित्रों, यदि आप लाखों करोड़ों कोशिशें कर रहे हैं फिर भी आपको सफलता नहीं मिल रही है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने वाला है। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं उन कारणों के बारे में जो बनते हैं आपकी बर्बादी के कारण, और वो कुछ ऐसे कारण हैं जो आपको कभी भी अमीर नहीं बनने देते हैं। आप कितनी भी कोशिश करते हैं फिर भी आपको सफलता नहीं मिल रही है। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि श्रीमद् भगवत गीता में बताया जा चुका है कि कैसे मनुष्य की बर्बादी का कारण उसकी तीन आदतें बनती हैं। जी हाँ, दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर ये तीन अवगुण होते हैं, लेकिन जो व्यक्ति इन पर नियंत्रण पा लेता है वह दुख और परेशानियों से बचा रहता है। वही जो व्यक्ति इन तीन दोषों पर नियंत्रण नहीं कर पाता है वह बर्बाद होने के कगार पर पहुंच जाता है। जी हाँ, तो आइए जानते हैं कौन से हैं वह तीन ऐसे महत्वपूर्ण कारण। दोस्तों, नंबर एक है इच्छा। कहते हैं दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर का सबसे पहला अवगुण होता है उसकी इच्छाएं। जी हाँ, कहा जाता है जो व्यक्ति अपनी इच्छाओं को नियंत्रण में नहीं रख पाता है वह जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफल नहीं होता है, क्योंकि जैसे ही उसकी एक इच्छा पूरी होती है वह दूसरी की ओर आगे बढ़ने लगता है और दूसरी पूरी होने के बाद तीसरी इच्छा मन में जागृत होती है। ऐसे में इच्छाओं पर नियंत्रण न होने के कारण व्यक्ति जीवन पर्यंत इसी जाल में उलझा रहता है और दुखी रहता है। और मित्रों, नंबर दो है क्रोध। दोस्तों, कहा जाता है कि कई बार अत्यधिक क्रोध आने के कारण लोग गलत निर्णय ले लेते हैं जो उनकी बर्बादी का कारण बन जाता है। इस तरह व्यक्ति के अंदर का दूसरा अवगुण क्रोध को माना गया है। और मित्रों, नंबर तीन है लालच।
दोस्तों, तीसरा अवगुण जो व्यक्ति के अंदर होता है वह है लालच। जी हाँ, जैसे ही व्यक्ति की एक इच्छा पूरी होती है उसका लालच बढ़ता जाता है और उसके मन में और कई आकांक्षाएं जन्म लेने लगती हैं जो उसकी बर्बादी का कारण बन जाती हैं। और मित्रों, नंबर चार है और सबसे लास्ट कारण जो कि बहुत अहम है। दोस्तों, अपने बड़े बूढ़ों का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति अपने से बड़ों का अपमान करता है, उनका आदर सम्मान नहीं करता है, तो ऐसा व्यक्ति पाप का भागीदार बनता है और ऐसे लोगों पर कभी भी देवी देवता की कृपा नहीं होती है। इसलिए मित्रों, हो सके तो आप कभी भी अपने से बड़ों का अपमान ना करें और उनको बहुत ज़्यादा सम्मान दें, जिससे सभी देवी देवता आपसे प्रसन्न होंगे और आप अपने जीवन में बहुत जल्दी कामयाबी हासिल कर लें।